लोजपा में टूट के बाद से ही पार्टी दो गुटों में विभाजित हो चुकी है। चाचा पशुपति पारस और भतीजे चिराग पासवान दोनों को ही पार्टी का नया नाम और नया सिंबल मिल चुका है। लोजपा के चुनाव चिन्ह बंगला को भी निर्वाचन आयोग ने जब्त करने के बाद अब दोनों खेमों को नया चुनाव चिन्ह भी दे दिया है। चिराग पासवान और पशुपति पारस की पार्टी का नाम भी अब अलग अलग तय हो गया है। चुनाव आयोग ने चिराग और पशुपति पारस की पार्टी को अलग अलग नाम और चुनाव चिन्ह दिया है। चिराग पासवान की पार्टी अब लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के नाम से जानी जाएगी। उनकी पार्टी का चुनाव चिन्ह भी अब हेलीकॉप्टर होगा। वहीं पशुपति पारस की पार्टी का नाम राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी होगा। उनको सिलाई मशीन का चुनाव चिन्ह निर्वाचन आयोग ने दिया है। बीते महीने 12 सितंबर को पटना में चिराग पासवान ने पिता रामविलास पासवान की बरसी कार्यक्रम आयोजित किया था। इस कार्यक्रम को चिराग ने काफी बड़े स्तर पर मनाया था। इसमें राज्यपाल से लेकर तमाम बड़े नेता मौजूद रहे थे। नीतीश कुमार सहित जदयू का कोई भी बड़ा नेता चिराग पासवान के यहाँ बरसी कार्यक्रम में भले ही ना आया हो, मगर इस सफल इवेंट के जरिए चिराग जनता को यह संदेश देने में सफल रहे कि वही रामविलास पासवान के असली वारिस हैं। चिराग के इस सफल इवेंट को देखते हुए चाचा पशुपति पारस ने भी 8 अक्टूबर को होने वाले पुण्यतिथि कार्यक्रम को और बेहतर साबित करने का निर्णय लिया। इसके लिए उन्होंने पक्ष विपक्ष सहित तमाम बड़े नेताओं को आमंत्रण दिया। कार्यक्रम में अधिक से अधिक लोग आए, इसके लिए तमाम व्यवस्थाएं की गई। यह दावा किया गया कि कुल पचास हजार लोगों के भोजन का इंतजाम किया जा रहा है। इसके लिए भव्य पंडाल एवं तमाम व्यंजन भी बनाए गए। रसगुल्ला, गुलाब जामुन, जलेबी की भी व्यवस्था की गई। जैसे जैसे दिन की शुरुआत हुई, कार्यक्रम में लोगों की भीड़ भी जुटनी शुरू हो गई। राज्यपाल फागू चौहान, नीतीश कुमार, तेज प्रताप यादव जैसे तमाम बड़े नेता कार्यक्रम में भी पहुंचे, लेकिन जैसे ही दोपहर ढला, सारी सुर्खियां अचानक चिराग पासवान के कार्यक्रम ने लूट ली। जैसे ही राजद अध्यक्ष लालू यादव और राहुल गांधी एक साथ चिराग पासवान के दिल्ली स्थित घर पहुंचे, अचानक सभी चैनलों पर चिराग से जुड़ी खबरें दिखने लगी। इस दौरान लालू प्रसाद ने रामविलास पासवान की तस्वीर पर पुष्पांजलि अर्पित करते हुए उन्हें गरीबों का मसीहा बताया। साथ ही उन्होंने रामविलास पासवान को केंद्र सरकार से भारत रत्न देने की मांग की। कार्यक्रम में पहुंचे लालू प्रसाद ने चिराग पासवान को आशीर्वाद दिया। लालू प्रसाद के साथ उनकी बेटी मीसा भारती भी पहुंची थी। इसके कुछ समय बाद रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी चिराग पासवान के यहाँ पहुंचे। इधर तेजस्वी यादव जो खुद चिराग पासवान के यहाँ बरसी कार्यक्रम में आए थे, वह पशुपति पारस के यहाँ पुण्यतिथि कार्यक्रम में नहीं पहुंचे। लोगों के बीच इससे यही संदेश गया कि तेजस्वी अभी भी चिराग को नाराज नहीं करना चाहते।
खैर, वजह जो भी हो, पशुपति पारस के लाख प्रयासों के बावजूद उन्हें वह सफलता हासिल नहीं हुई जो चिराग दोनों ही बार हासिल करने में सफल रहे। Bihar InShots की ओर से डेस्क रिपोर्ट। आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और अगर आप ये वीडियो फेसबुक के माध्यम से देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। धन्यवाद।